इस वीडियो में मैं आपको Rotate Faces कमांड बताऊंगा। Rotate Faces कमांड को हम कैसे यूज़ करेंगे और उसकी क्या कंडीशंस होती हैं और ये कैसे वर्क करती है। ये मैंने कोई न्यू फाइल ओपन करा ली, मुझे इसमें Rotate Faces करना है, मुझे किसी फेस को रोटेट करना है। इसकी कमांड का भी हमें बहुत फ़ायदा है, इस कमांड का भी, रोटेट करने वाले का। तो उसको हम कैसे करेंगे, मैंने यहाँ पर कोई बॉक्स बना लिया, जैसे मैंने क्लिक किया बॉक्स और मैंने ये ऐसे बॉक्स बना लिया। अब मैंने इसके अंदर एक और बॉक्स बना लिया, या कोई भी शेप हो, जो भी आपका काम है, मैंने इसमें ऐसे ही बॉक्स बना लिया कोई, और मैंने इसको इसमें से सबट्रैक्ट करा लिया। अब मुझे रोटेट करना है। रोटेट कमांड देने के लिए हम सबसे पहले यहाँ पर क्लिक करेंगे, Solid Editing पैनल में यहाँ पर क्लिक करेंगे Rotate Faces. इस पर क्लिक करने के बाद हम फेस को सिलेक्ट करेंगे। इसमें भी हम मल्टीपल फेस को सिलेक्ट कर सकते हैं। मैंने क्लिक किया इस फेस के अंदर, यहाँ पर एक सिलेक्ट किया, दूसरा, तीसरा, अंडू करा लेंगे अगर रॉन्ग हो जाए सिलेक्ट। इस तरीके से मैंने चार फेस सिलेक्ट कर लिए। फेस सिलेक्ट करने के बाद हम यहाँ पर एंटर करेंगे। एंटर करने के बाद हमें यहाँ पर कुछ कमांड दिखाएगा, एक्सिस बाय ऑब्जेक्ट। जो हमारा एक्सिस होगा वो किसी ऑब्जेक्ट के थ्रू भी हो सकता है, या फिर व्यू। व्यू में क्या होगा, जो भी आप व्यू रखेंगे, आप इस तरह रखें, इस तरह रखें या इस तरह रखें, जो भी आप व्यू रखेंगे उसके अकॉर्डिंग रोटेट होगा। उसके बाद X axis, Y axis and Z axis. इसमें क्या होगा, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो गिज्मो है, जो हमारा ये UCS है, एक्स एक्स वाई जेड, तीन एक्सिस है। अगर हम यहाँ पर कमांड बार से एक्स एक्सिस लेते हैं, मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ, एक्स एक्सिस देते हैं तो वो ये वाला हमारा एक्स एक्सिस है, तो इसके चारों तरफ के हिसाब से रोटेट होगा, इस डायरेक्शन में रोटेट होगा। अगर हम यहाँ पर वाई एक्सिस देते हैं तो वो इस डायरेक्शन में रोटेट होगा। अगर हम यहाँ पर जेड एक्सिस दे देते हैं तो वो इस डायरेक्शन में रोटेट होगा। तो मैं इसको आपको बताऊंगा, ये तो ज़्यादा यूज़ में नहीं आते, व्यू में तो सिंपल जो भी व्यू होगा उसके अकॉर्डिंग हो जाएगा, और अगर एक्सिस बाई ऑब्जेक्ट होगा तो वो किसी ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग हो जाएगा। तो हम यहाँ पर ट्राई करते हैं एक्स वाई एंड जेड। तो मैं इसकी तीन कॉपी करा लेता हूँ। यहाँ पर क्लिक करूँगा कॉपी, सिलेक्ट करने के बाद एंटर, वन टू एंड थ्री, तीन कॉपी हो गई हमारे पास। अब मैं यहाँ पर कमांड दूंगा, पहले मैं इसको करूँगा। मैंने यहाँ पर कमांड दिया Rotate Faces और मैंने इसके फेस सिलेक्ट करा लिया। सिलेक्ट कराने के बाद मैंने किया एंटर। अब मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ एक्स एक्सिस, मैंने क्लिक किया एक्स एक्सिस। उसके बाद specify the origin of the rotation, rotation का ओरिजिन पॉइंट देंगे। मैंने यहाँ पर क्लिक करा दिया मसलन, और उसके बाद मैंने यहाँ पर एंगल दिया 25।
तो ये ऐसे रोटेट हो गया एक्स डायरेक्शन में। उसके बाद मैं इस वाले के फेस को सिलेक्ट करके इसको मैं वाई डायरेक्शन में करूँगा। उसके लिए मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ, Rotate Faces और इसके फेस सिलेक्ट करता हूँ। ये मैंने इसके चारों फेस सिलेक्ट करा लिए। फेस सिलेक्ट कराने के बाद मैं यहाँ पर एंटर प्रेस करूँगा और उसके बाद मैं यहाँ पर दूंगा वाई एक्सिस। उसके बाद मैं किसी इसका ओरिजिन पॉइंट दूंगा, specify the origin of the rotation, इस पर क्लिक करेंगे और मैंने यहाँ पर दिया इसको रोटेशन मान लो 25, एंटर। तो ये वाई डायरेक्शन में आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये वाई डायरेक्शन में गया है और ये एक्स डायरेक्शन में गया है। अब मैं इस वाले को सिलेक्ट करता हूँ, यहाँ पर कमांड दूंगा मैं Rotate Faces और इसके चारों फेस को सिलेक्ट करता हूँ। ये मैंने इसके चारों फेस सिलेक्ट करा लिए। अब मैं प्रेस करूँगा एंटर। उसके बाद मैं यहाँ पर कमांड दूंगा जेड एक्सिस, इस पर क्लिक किया और उसके बाद किसी ओरिजिन पॉइंट को सिलेक्ट करूँगा क्लिक करके और मैं यहाँ पर कोई भी एंगल दूंगा, जैसे मैंने दिया यहाँ पर एंगल 45, मैंने लिखा 45 एंटर। तो ये जेड डायरेक्शन में, जैसे मैंने वीडियो के शुरू में बताया था X axis, Y axis and Z axis, तो ये उसी उसी डायरेक्शन में रोटेट हुए हैं। आप देख सकते हैं जो हमारा UCS है उसके अकॉर्डिंग एक्स वाई जेड जो भी है उसी हिसाब से ये रोटेट हुआ है। तो इस तरीके से हम अपने किसी भी फेस को रोटेट कर सकते हैं। इसमें हम जो हमारे ये बाहर ले फेस हैं, जो बाहर वाले फेसेस हैं, इनको भी हम रोटेट कर सकते हैं। जितने भी ये फेस हैं इनको भी हम रोटेट, हम किसी भी फेस को इसमें रोटेट कर सकते हैं। इसमें कोई कंडीशंस नहीं है कि एडिट होने के बाद ही आप इसमें इन फेसेस को भी रोटेट कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है आप कमेंट में लिख सकते हैं। वीडियो को शेयर करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, गरीबों की मदद करें, साफ़ सफाई का ध्यान रखें, गंदगी ना फैलाएं। Thank you.